Hi friends, तो चलिए बनाते हैं व्रत की कुरकुरी क्रंची टिक्की। सबसे पहले हम लेंगे दो उबले हुए आलू, उनको अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहें तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं। अच्छे से मैश कर लीजिए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक बाइंडिंग एजेंट। उसको हमने क्या करना है कि हमने मखाने लेने हैं, उनको भूनना है। घी में भूनिए, चाहे आप बिना घी के भी भून सकते हैं। ये देखिए क्रंची हो जाने तक भून लीजिए और एक ग्राइंडर जार में डाल के एकदम फाइन पाउडर इनका बना लीजिए। ये देखिए कुछ इस तरीके से। बस इसी में से आपने तीन से चार चम्मच ये पाउडर आलूओं में मिलाना है। यही है हमारा बाइंडिंग एजेंट। देखिएगा इससे बहुत अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी। और बस Sendha namak डाल के इस मिक्सचर को मिक्स कर लीजिए। अब बारी है filling बनाने की। ये देखिए ये हमारा तैयार है। तो अब चलते हैं filling पे। तो मैंने कुछ लिए हैं काजू, थोड़ी सी किशमिश, हरी मिर्च, कटा हुआ हरा धनिया और हाँ आप घिसी हुई अदरक भी डाल सकते हैं और थोड़ा सा पनीर। अच्छे से इन सब चीज़ों को मिक्स कर लें। साथ ही डालें थोड़ा सा Sendha namak, थोड़ी सी काली मिर्च और बस इन सबको मिक्स कर लीजिए और हमारी filling है बिल्कुल तैयार। उसके बाद दोस्तों जो ये हमने आटा सा जैसे बना के रखा था टिक्कियों का, उसमें से छोटी-छोटी बॉल्स बना के तैयार कर लीजिए। और इन बॉल्स को जैसे हम कचौड़ियों को थोड़ा सा फ्लैटन करते हैं filling भरने के लिए, ऐसे कर लीजिए। ये देखिए इसमें एक से डेढ़ चम्मच filling आराम से आ जाएगी। और उसके बाद इसको टिक्की की शेप दे के ये देखिए इस तरीके से फ्लैटन कर लीजिए और बस इन सभी टिक्कियों को बना के एक तरफ रख लीजिए। उसके बाद गरम-गरम तेल में मैंने कोई नॉन स्टिक नहीं यूज़ किया है, मैंने अपना नॉर्मल लोहे का तवा यूज़ किया है। ये देखिए ये एकदम crispy बन जाएंगी। ये देखिए इस तरीके से जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आप इन्हें पलट के सेक लीजिए। एकदम खस्ता कुरकुरी टिक्कियाँ तैयार हैं दोस्तों। आपको अच्छी लगी हो तो Please like कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.